अस्सलाम वालेकुम और welcome to my channel. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप सबकी तमाम परेशानी को दूर करे, आमीन सुम्मा आमीन। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है chicken fry steaks, chicken crispy steaks, जिसके लिए मैंने यहाँ पर दो सीने के पीस लिए हैं, चिकन के पीस लिए हैं मैंने यहाँ पर, और मैंने इसके टोटल सिक्स स्लाइसेस किए। एक सीने में से तीन स्लाइसेस किए, दूसरे सीने में से मैंने इसके तीन स्लाइसेस किए हैं। आप चाहें तो किसी एक्सपर्ट से सहारा ले सकते हैं, सहारा ले सकते हैं, मदद ले सकते हैं, जैसे कि मैं, जो बिल्कुल इसको परफेक्ट तरीके से स्लाइसेस करें। <laughs> देन हम एक लेंगे डंडा और उसको अच्छे तरीके से हम कूटेंगे कूटेंगे, डंडा मारेंगे ताकि इसके बिल्कुल फ्लैट किस्म से ये हमारा जो पीसीज है वो हो जाए, क्योंकि हमें वो टेंडर चिकन चाहिए और जूसी चिकन चाहिए, तो इसलिए हमें उसको मोटा नहीं करना, हमें उसको पतला करना है ताकि चिकन पनाह मांगे कि मैं इस दुनिया में आया क्यों। वैसे बहुत ही अजीब सी बात है। देन मैंने यहाँ पर लिए नमक और काली मिर्च, इसको मैं स्प्रिंकल करूँगी इसके ऊपर। जब हम उन्हें चिकन को मैरिनेट करना है तो हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर दो मसालों की और सिर्फ और सिर्फ विनेगर की ज़रूरत होगी और कुछ नहीं जाएगा इसके अंदर। तो यहाँ पर मैंने लिया नमक, काली मिर्च, उसको मैं चिकन के दोनों तरफ लगा लूँगी बिल्कुल अच्छे तरीके से। आपने ज़्यादा नमक नहीं लगा देना कि बाद में खाया भी ना जाए, थोड़ा थोड़ा लगाना है, ठीक है। और इस तरीके से मैं बाकी चिकन के पीसेस भी लूँगी और उसके ऊपर भी मैं अच्छे तरीके से नमक और काली मिर्च लगा लूँगी। आप देखिए यहाँ पर मैं नाखून कट चुके हैं, आप मुझे कोई ना बोले कि मेरे नाखून इतने बड़े बड़े थे। देन मैंने यहाँ पर दो टू टेबल स्पून मैं इसके अंदर लूँगी सिरका, और सिरका को मैं सिरके को मैं इन सब के साथ मिला लूँगी, अच्छे से मैरिनेट कर लूँगी हाथों की मदद से। मेरे हाथ बिल्कुल साफ़ थे, धुले हुए थे, और मैंने इसको मिक्स कर लिया अच्छे तरीके से। देन मैं एक बाउल लूँगी और बाउल में सारा जो चिकन था उसको ऐड डाल के मैं फ्रीज़र में उसको दो घंटे के लिए रख दूँगी। आपने फ्रिज में नहीं रखना, आपने उसको फ्रीज़र में रखना है। देन अब हम अपने सॉस बनाने की प्रिपरेशन करेंगे। चिकन स्टेक की सॉस, white sauce, जिसके लिए यहाँ पर चिकन चिकन कैरी मोज़रेला चीज़ की ज़रूरत है। वन कप मेरे पास दूध है, मशरूम्स है मेरे पास, ओरिगेनो है, क्रीम है मेरे पास मिल्क पैक की, और बेजल लीव्स है, ब्लू बैंड है यानी कि मक्खन वन टीस्पून मेरे पास, सोल्ट है वन टीस्पून मेरे पास, यहाँ पर काली मिर्च है। मैंने वन टू टेबल स्पून मक्खन लिया और मैंने इसके अंदर यहाँ पर थ्री टेबल स्पून मैंने इसके अंदर मैदा ऐड किया। मैं आपको मैदा भी दिखाना भूल गई और मैं आपको चिकन की यखनी भी दिखाना भूल गई। इसके अंदर चिकन की यखनी भी ऐड होगी और मैदा भी ऐड होगा। देन मैं मक्खन की और मैदे की एक साथ भुनाई करूँगी। कम अज़ कम दो मिनट तक आपने लो फ्लेम में इसकी भुनाई करनी है, तेज़ आंच में नहीं करने के मैदा जितना भी है वो सारा सड़ जाए। पेशेंट ले पेशेंट कह रही हूँ, पेशेंस लेके आना है अपने अंदर और थोड़ा सा सुकून से प्यार से काम करना है। और मैंने यहाँ पर थोड़ा, अभी मैंने पूरा दूध नहीं डाला था, मैंने आधा कप दूध डाला। देन अब क्योंकि मैंने अभी इसको मिक्स करना था, जो आप देखें कि जो मैंने भुनाई की तो यहाँ पर इसके लम्स बन चुके हैं मैदे के, और तो मैं इसको इसका मिक्स करूँगी ताकि जितना भी है वो उसके साथ डिजोल्व हो जाए अच्छे तरीके से। और यहाँ पर लो फ्लेम थी। देन मैं स्लोली स्लोली मैंने सारा इसके अंदर दूध ऐड कर दिया था। और आप लोगों ने इसको बहुत ही प्यार से और लो मीडियम फ्लेम में आप लोगों ने इसको कुक करना है ताकि हमारे पास जो मैदा जो है वो डिज़ोल्व हो जाए मिल्क के अंदर सारा, और इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी गाढ़ी फॉर्म में हो जाए।
ओके अब मेरे पास यहाँ पर थोड़ा सा डिज़ोल्व हो चुका है। छोटे छोटे से लम्स है, वो भी जब आहिस्ता आहिस्ता मैं उसको और कुक करूँगी, वो भी डिज़ोल्व हो जाएगा। Then मैं इसके अंदर अब नमक डालूँगी। One teaspoon salt and one teaspoon मैं इसके अंदर डालूँगी काली मिर्च। इसके अंदर मैंने ओरिगेनो बेजल लीव्स भी डाले थे, वो मैंने अभी नहीं डाले, वो मैंने बाद में डाले थे। और इन दोनों मैंने मसालों को इसके साथ मिक्स करके इसको अच्छे से मिक्स करके नहीं, ऐड करके मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। बातें मेरी उल्ट पुल्ट होती रहती हैं, इतना तो कोई देख कुछ नहीं। ओके, मैंने इसको मिक्स कर लिया था। मेरे पास मोज़रेला चीज़ थी, मैंने पूरा बॉल नहीं डाला मोज़रेला चीज़ का, मेरे पास वो फ्रीज़ हुआ हुआ था, इसलिए मुझे निकालना मुश्किल हो रहा था। मैंने उसको बाहर रख दिया कि जब भी थोड़ा नरम होगा तो मैं निकालूंगी क्यूब्स। तो मैंने सात से आठ क्यूब्स मोज़रेला चीज़ के अंदर इसके ऐड किया। मैं यहाँ पर चिकन की यखनी है वो मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। ये चिक असल जो उसकी सॉस का जो जायका है ना, वो चिकन की यखनी से आएगा। और चीज़ से तो आता ही आता है, लेकिन चीज़ ना भी हो तो चिकन की यखनी आपके पास लाजमी होनी चाहिए। और चिकन की यखनी डाल के मैं इसको यहाँ पर मिक्स कर लिया। वहाँ पर जो चीज़ थी वो भी बिल्कुल इसके अंदर मेल्ट हो गई है। मैंने इसके अंदर थ्री टेबल स्पून क्रीम के ऐड की है और क्रीम ऐड करने के बाद मैंने इसको फिर से मिक्स किया, मिक्स मिक्स मिक्स। और अच्छे से मिक्स करने के बाद ये क्रीम इतनी क्रीम क्या रही है, सॉस इतनी मज़े की थी ना यार। आप इसको फ्राइज़ के साथ भी खा सकते हो, चीज़ फ्राइज़। आप बस आप लोगों ने इसके अंदर क्या करना होगा, टू टेबल स्पून आप इसके अंदर मस्टर्ड सॉस ऐड कर देंगे तो ये फ्राई सॉस तैयार हो जाएगी। और इतनी बेहतरीन थी, मतलब कि फ्राइड चिकन तो था ही था, लेकिन उसका असल जायका सॉस के अंदर था। देखो मैं इतनी बड़ी शेफ़ हूँ। अब मैंने इसके अंदर बेजल लीव्स ऐड की है और बेजल लीव्स ऐड करने के बाद मैं इसके अंदर अब ऐड करूँगी ओरिगेनो। ये इतना थोड़ा थोड़ा निकल रहा था, इतना घुमा घुमा के मुझे बाद में और और ऐड करना पड़ा। अब मैं इसके अंदर ओरिगेनो ऐड करूँगी और ओरिगेनो ऐड करके मैं इसको फिर से मिक्स करूँगी। और <clears throat> अच्छा, ये सब मैं इफ्तारी से पहले करी थी। मैंने ना नमक चखा इसके अंदर ना कुछ और चीज़ें, क्योंकि रोज़ा था तो फिर भी ये सब कुछ बिल्कुल परफेक्ट था। ये नहीं कि नमक कम था या ज़्यादा था, सब कुछ बहुत ही मज़े का था और बेहतरीन तरीके से बन चुका था और मेरी फैमिली को तो बहुत पसंद आया। और यहाँ पर देखिए आप किस तरह से चीज़ की जो लेयर्स है वो चमचे के साथ लग रही हैं। जब मैंने इसके अंदर मशरूम्स ऐड कर दिए और मशरूम्स ऐड करके मैं यहाँ पर इसको मिक्स कर रही हूँ। अच्छा, जो मोज़रेला चीज़ है ना वो स्ट्रेच देती है और <clears throat> जो स्ट्रेच होता है ना वो देखने का काफ़ी मज़ा आता है। और ये मेरी जो यहाँ पर सॉस है रेडी हो चुकी है। मैंने इसको कवर करके रख दिया था साइड पे। Then मैं यहाँ पर लूँगी दो कप मैदा लूँगी और मैदा हम लेंगे, कोटिंग कर लेंगे। यहाँ पर मेरे पास वन टेबल स्पून मेरे पास है गार्लिक, गार्लिक कह रही हूँ, अदरक का पाउडर वन टेबल स्पून मेरे पास है दरदरी मिर्च, वन टेबल स्पून मेरे पास है बेजल लीव्स एंड ओरिगेनो लीव्स, और मेरे पास यहाँ पर है गरम मसाला वन टेबल स्पून, और क्या है मेरे पास यहाँ पे नमक है वन टेबल वन टी स्पून। और इन सबको मैं ऐड कर दूँगी मैदे के अंदर। और आप लोगों ने इसको मैदे के अंदर ऐड करके आप लोगों ने अच्छे से मिक्स कर लेना ये ना हो कि कहीं पे नमक है, कहीं पे नमक नहीं है। तो इस तरीके से ना आप लोगों अच्छे तरीके से इसको मिक्स करना है मैदे के अंदर। Then मैंने फ्रीज़र से अपना चिकन निकाल लिया था और मैंने एक सीने मैंने फिर उसकी कोटिंग की। पहले मैंने उसको मैदे के साथ कोट किया, मैदे के साथ कोट करके फिर मैंने इसको, फिर मैंने इसको पानी के अंदर ऐड किया। फिर पानी में ऐड करने के बाद दोबारा मैंने उसको मैदे के साथ कोट किया। हम दो कोटिंग करेंगे इसके, एक सिंगल कोट मैदे के साथ, then हम उसको डालेंगे पानी में, फिर पानी से दोबारा इसको मैदे में। इस तरीके से मैं जितने भी मेरे चिकन के पीसेस थे वो मैं सारे के सारे उसको मैं कोट कर लूँगी। Then मैं कढ़ाई लूँगी, उसमें मैंने ऑयल ऐड किया और ऑयल को मैंने तेज़ आग में पहले कुक मतलब गर्म कर लिया, then मैं इसको स्लो मीडियम फ्लेम में कर लिया। आप लोगों ने कभी भी तेज़ आग में स्टेक्स को या कोई भी चिकन की कोई भी फ्राइड चीज़ आप लोगों ने कुक करनी है, आप लोगों ने पहले तेल को गर्म करना है, then आप लोग उसको स्लो मीडियम फ्लेम में कर लेना है और फिर उसके बाद आपने उसको कुक करना है ताकि चिकन जो है अंदर से बहुत टेंडर और जूसी बने और बाहर से सड़े भी मत। और यहाँ पर बिरयानी पकड़ी थी, मैंने आपको कहा मैं चलो मैं आपको बिरयानी भी दिखा देती हूँ। जो मेरे रिलेटिव्स हैं वो जानते हैं कि मेरी मम्मा की बिरयानी कितनी मज़े की होती है, तो इसलिए मैंने कहा चलो दिखा देती हूँ। <laughs> और यहाँ पर जो मेरे स्टेक्स हैं वो रेडी हो चुके हैं। इस तरीके से मैंने बाकी स्टेक्स भी थे वो रेडी कर लिए सब के सब। और मैं यहाँ पर इसको निकाल लिए थे पहले प्लेट में टिश्यूज़ के ऊपर, ताकि जितना भी इसका ऑयल है वो टिश्यूज़ जो है वो एब्जॉर्ब कर लिया। मैंने इसको डिश आउट कर लिया था और जब मैंने इसको डिश आउट कर लिया तो मेरे पास जो सॉस थी वो ठंडी हो चुकी थी। Then मैंने उसको दोबारा लो फ्लेम में गर्म करके और इसके ऊपर से सॉस को डालूंगी। बहुत ही मज़े की थी। आप देखिए किस तरह से इसका जो बहुत ही रिच फ्लेवर था इसका, और चीज़ की वो चीज़ आ रही थी उसकी वजह से इसकी जो स्ट्रेचिंग स्ट्रेचिंग आ रही है इसके अंदर। और मैंने इसके पास से सॉस ऐड कर ली। अच्छा, कुछ स्टेक्स के साथ वेजिटेबल्स जो होती है वो मस्ट होती है, बट मेरे पास इतना टाइम नहीं था इसलिए मैं वेजिटेबल्स को वो ऐड नहीं कर पाई। Then मैंने यहाँ पर मैंने गाजर ली, उसको मैंने कद्दूकश करके वही डाल दी इसके ऊपर, और बहुत ही मज़े का बेहतरीन किस्म का टेस्ट था इसका। खाए मैंने थे लेकिन मेरी फैमिली ने भी खाई थी यार, क्योंकि इतने ज़्यादा थे। और फिर मैंने इसको डिश आउट कर लिया। अच्छा, मैंने एक दिन पहले मैंने बनाई थी चिकन ब्रेड, तो मैंने चिकन ब्रेड की जो डो की रेसिपी थी वो मैं आपको देना भूल गई, देना भूली नहीं थी, लेकिन मैंने आपको वो पिज़्ज़ा की रेसिपी में मैंने वो वाली डो यूज़ कर ली थी। मैं आज दोबारा बना रही थी, मैंने कहा चलो मैं आपसे शेयर कर लेती हूँ। मैंने <coughs> दो कप मैदा लिया, इसके अंदर मैंने वन टीस्पून मैंने इसके अंदर नमक ऐड किया, चीनी ऐड की, घी ऐड किया और मैंने फिर इन सबको और ईस्ट एंड ईस्ट ऐड की मैंने इसके अंदर। फिर मैं इसको आपस में मसल रही हूँ मैदे के साथ और फिर मैंने एक अंडा लिया और अंडे को भी मैंने तोड़ के इसके अंदर ऐड किया। अच्छा, जो अंडे वाला पार्ट है ना, मेरा दिल नहीं किया मैं आपको दिखाऊँ क्योंकि बहुत ही गलत तरीके से टूटा था मेरे हाथ से वो। मीन्स के एक हाथ में मेरे कैमरा था और एक हाथ से मैं तोड़ रही थी, तो मैं इसको जब क्रैक करी थी तो कितना कितना गंदे तरीके से टूटा है। मेरा दिल किया मैं इसको काट दूँ या ब्लर कर दूँ यहाँ से, पर रियलिटी है यार, क्या करूँ मैं।
और फिर आपने उसको <laughs> अंडे के साथ आप लोगों ने मिक्स करना है। चलो आप अंडे को पहले विस्क कर ले अच्छे से कोली में, फिर दोबारा डाल दे। फिर मैंने गूंद के उसको यहाँ पर रख दिया और मैं इसकी बेस पे यानी कि ऊपर वाली लेयर पे मैं यहाँ पर लगाऊंगी ऑयल, ताकि ऊपर से हमारी जो अच्छी से डो है वो राइज हो चुकी है। मैंने इसको दो घंटे के लिए छोड़ दिया था। दो घंटे बाद जो हमारी डो थी वो राइज हो चुकी थी। मैं आपको दिखाना भूल गई, मैं वीडियो क्लिप करना भूल गई थी। मैंने उसको बेल लिया, बेल जो हमारी जो बेलने वाली जो ट्रे होती है उसके ऊपर बेल दिया बिल्कुल गोल शेप में। जो मैं चिकन की फिलिंग थी मेरी थोड़ी आधी बच गई थी, मैंने उस चिकन फिलिंग को दरमियान में रखा। और देन मैंने आज कितना वैसे अच्छा से मैंने इसको कवर किया। कल तो मेरे से तो फर्स्ट ट्राई थी वो मेरी, तो इसलिए आज मैंने बहुत ही प्यारे तरीके से खूबसूरत तरीके से इसको मैंने उसकी जो फोल्डिंग बहुत अच्छी तरीके से की है। और यहाँ पर मेरे पास अंडे और दूध का आ, मिक्स किया हुआ है और उसका मैं यहाँ पर ऊपर से इसको ग्रीस कर रही हूँ, ग्रीस कर रही हूँ, वॉश कर रही हूँ। देन मैंने उसके ऊपर से स्प्रिंकल्स कर लिए थे सीसेम सीड्स यानी कि तिल। और अच्छा कल भी मेरे से जो चिकन ब्रेड थी वो अच्छी बनी थी, आज भी बहुत मज़े की बनी, लेकिन आज एक गड़बड़ हो गई मेरे से। जो ऊपर की जो उसकी जो लेयर थी ना बहुत हार्ड हुई थी। अच्छा भाई यहाँ पर रेसिपी जो कुक हो चुकी हुई है, तो अगर आपको मेरी रेसिपी जो पसंद आई है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।